नमस्तार मैं हूँ एस्ट्रोज नरेश और आप एक रहे हैं हमारा यूट्यूब का चैनल नरेश एस्ट्रोज आज के वीडियो में एक नए प्रोडिक्शन के बारे में बात करनी है जब लगनेश वक्री होते हैं उसके बारे में वक्री को इंग्जेश में बोलता है रिट्रोग्रेट तो एक्चुली क्या होता है कि जो रिट्रोग्रेट याने बक्री बक्री जो प्लैनेट होते हैं वो वास्ताव में कोई गरा जो है वो अपनी धरी के उपर उल्टा नहीं गूमता है लेकिन बक्री तब कहलते हैं जब उसका मोशन स्लो हो जाता है अपनी धरी के उपर गूमने का जो मोशन होता है वो स्लो हो जाता है उसको बक्री बोलते हैं तो देखते हैं आज के वीडियो में रिट्रोग्रेड प्लैनेट्स लगनेश होकर लगनेश ग्रह रिट्रोग्रेड होकर कैसे फर्प्रतन करेंगे और उसका तोड यान रेमडीज क्या है इसके बारे में है आज का वीडियो सबस्क्राइब करेंगे मेश लगना के बारे मेश लगना में जो लगनेश है वो मंगल होता है मंगल जो लगनेश मेश लगना की कुणली है और लगनेश मंगल जो वक्री याने रिट्रोग्रेड है तो हर काले में डिले होगा विलम होगा और मंगल जो है वो ब्लड के कारक है अपने ब्लड रिलेटिव्स जो है उनके साथ अपने को टेंशन रहेगा यानिकि ब्लड रिलेटिव्स जो है अपने भाई बैन है माता पिता वाइफ बच्चे यह सबसे आपको टेंशन ज्यादा हो सकता है तो क्या है इसका तोड जो मंगल कुणली में रिट्रोग्रेड हैं लगने सोकर रिट्रोग्रेड हैं तो मंगल के लिए आपको रोज कम से कम तीन गाई को बूड खीलाना चाहिए और आपको भी सुबह साम खाने में थोड़ा-थोड़ा बूड लेना चाहिए रुसम लगने की कुणली में लगने जो हैं वो शुक्र होते हैं तो रुसम लगने की कुणली में शुक्र जो रिट्रोग्रेड होते हैं तो लग्जरियस जो कारिया होते हैं जिसे लग्जरियस मकान वाहान या कोई भी लग्जरियस आइटम गर में आपको लेना है तो उस उसके लिए आपको वीलम होगा लग्जरी मिलने में लाइफ में वीलम होगा, तो उसके लिए क्या करना है आपको हर सुक्रवर को गरीब लोगों में चावल का दान करना है और आपको सुभे और साम दोनों टाइब चावल या निराइस आना है लिफुन लगनकी में जो बूध रिट्रोग्रेड हैं तो कॉम्यनिकेशन गयब होगा कॉम्यनिकेशन गल्ट प्रॉब्लम होगा जहां बात नहीं करनी है वहां बात डबर हो जाती है और जहां बात करनी है वहां बात करनी के रह जाती है तो ये communication regarding problem होगा i communication regarding garbage होगी तो उसके लिए क्या करोना है कपुतर को को क्रको कि अपकसि जहां परा ते हैं हो अपको आपको हला बेक करना है और आपको भी खुट को भी भाह खाना ते हई कार लगना की कुटली में लगनेश चंद्रा होते हैं तो चंद्रा रिट्रोग्रेट नहीं होते हैं सीह लगना की कुटली में लगनेश सूर्य होते हैं तो सूर्य भी रिट्रोग्रेट नहीं होते हैं और कन्या लगना के कुलि में लगनीश भूध होते हैं तो भूध का सेम्वर्मेटियस या बूध्र यह भकरी है तो आपको हरावला मौंग रोज खाना है सुबड़ा दोनों टाइम और पक्षी जहाँ पर आते हैं को भूधर आते हैं होको हरावला मौंग देना है तुला लगने की गुड़ी में लगने शुक्र होते हैं तो शुक्र के लिए दाल है राइस, चोखा आपको गरिब लोगों में देना है, चोखा आप बाद चोखा ये राइस आपको भी खाना है सुब्य साम दरटें व्रुस्चित लगनकी गुडली में मंगल होता है और मंगल यह भी वक्री है तो तो सेम प्रेवर्टीस ओफ लगना जो आपको बता है कि तीन गय को कम से कम गुड़ खिलाना है और आपको भी गुड़ खाना है सो वह समगर नटेम तन लगनकी कुडली में लगने जगुरू होता है तो प्रयोग करना है आपको चना की दाल कहां चना यह चना की दाल गाई को खिला यह पक्सियों को डाले और आप पीस तुबे साम दोनों टाइम चना की दाल यह चना खाए मकर लगनकी कुडली में लगने शनी होते हैं तो मकर और को दोनों लगनकी कुडली में लगने शनी होते हैं और शनी यदि रिट्रोग्रेड हैं तो आपको लेबर प्रब्लेम आए था आपके यहां गर में काम वाला जो है या गर में कोई लेबर है तो बराबर काम नहीं कर काम चोड़ के भाग जाएंगे यदि आप फैक्टरी या बिजनेस कर रहे हैं तो यहां आपके यहां जो काम करते हैं वर्कर्स को सेटिश्ट्री काम नहीं करेंगे बार बार आपको नए वर्कर्स लेने पड़ेंगे और यह सब प्रॉडम चलता रहेगा तो लगने सेटन यदि रिट्रोग्रेड हैं तो आपको तेल का दान करना चाहिए और काला उड़त का प्रयोग करना चाहिए उड़त या उड़त की आइटम्स गरके रोज खाके निकले और मैक्सिमम तेल का और उड़त की आइटम्स का दान करें और मिन्लेंड की कुण्डियों में जो गुरू वक्री है तो सेम प्रयव दनराशी का जो है वो चना ये चना की दाल कबुतर को पक्सियों को डाले चना की दाल आप खुद भी खाके निकले दर से ये चना खाके निकले और यदि कोई भी आप ऐसे समस्य से पीडित है या आपको कोई कंफीजन है तो आप सिधा हमें फॉर्म पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं और हमारा जो वेब साइट है वो इस्तरकार है स्काइप पर एड्रस है जोतिस डॉट वास्तुगूरू और मोबाइल भी है आप वो वेब साइट में से कॉंटेक्ट कर सकते हैं ऐसा ही देखते रहे हैं नहीं ने प्रेडिक्शन्स कोमेंट्स करिए जैनल पर सब्सक्राइब करिए जैनल थैंक्स पर वोचिंग वीडियो को अलता विस्टू